आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज के वीडियो में हम लोग कवर करने वाले History का 2019 और 2020 में पूछे गए सभी MCQ क्वेश्चन, ठीक है, जितने भी पूछे गए वो सारे क्वेश्चन यहाँ पर अवेलेबल है। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और देखिए, आप लोग कमेंट करते हैं कि सर हिंदी का, सोशियोलॉजी का या फिर और भी सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आंसर है ना सर, उसका भी करवाइए। तो आप लोग बिल्कुल भी चिंता नहीं कीजिए, ठीक है। आपके किसी भी स्कूल में अगर किसी भी सब्जेक्ट का एग्जाम होता है, आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट में आप देखिएगा, पूरे अच्छे तरीके से देखिएगा, नीचे जाके स्क्रॉल करके सारे सब्जेक्ट का पूरा चैप्टर शुरू से लेकर जितना भी उस किताब में चैप्टर है ना, सभी का MCQ क्वेश्चन करवाया गया है। बिंदास बेधड़क जाइए और अच्छे से तैयारी कीजिए। इससे आपके बोर्ड एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे और साथ ही साथ आपके वीकली टेस्ट में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल मृतकों का टीला के रूप में विख्यात है? यानी कौन से जगह को मृतकों का टीला के नाम से जाना जाता है? चाहुदड़ो, मोहनजोदड़ो या फिर हड़प्पा या फिर कालीबंगन। इसका सही उत्तर हो जाएगा मोहनजोदड़ो, ठीक है। देखिए यहाँ पर ऑप्शन जो है ना वो बहुत सारे मिस्टेक होते हैं, टाइपिंग का मिस्टेक होता है। जो भी आंसर मैं बताऊंगा उसको ही सही मानना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या आपका, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? चौदह दिन, पंद्रह दिन या फिर अट्ठारह दिन या फिर बीस दिन। कई बार मैंने इस क्वेश्चन को करवाया है, अट्ठारह दिन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या आपका, महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। तो देखिए Question Bank को क्यों किया जाता है, आपको मैंने तकरीबन 2009 से लेकर आज 2020 तक क्वेश्चन करवा दिया है, ठीक है। तो 2009 से लेकर 20 तक इतने क्वेश्चन मिले जो रिपीटेड क्वेश्चन है, तो इसीलिए किया जाता है ताकि आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन रिपीट होंगे, ये चीज़ याद रखिएगा। तीसरा क्वेश्चन क्या आपका, महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था, कहाँ पर हुआ था? बोधगया में, लुम्बिनी में या फिर सारनाथ में या फिर कुशीनगर में। इसका सही उत्तर हो जाएगा लुम्बिनी में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर, मौर्य साम्राज्य का तृतीय शासक कौन था? अशोक, बिंबिसार या चंद्रगुप्त मौर्य या फिर महेंद्र। देखिए पहला जो शासक थे मौर्य साम्राज्य के वो थे आपका चंद्रगुप्त मौर्य, दूसरा बिंबिसार यानी बिंदुसार, ठीक है। तीसरा जो थे वो अशोक थे। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर बी गलत है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर, गुप्त राजवंश के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? ये भी क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाया था। इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। देखिए जो भी मेरे वीडियो को रेगुलर देखते होंगे ना, हंड्रेड परसेंट इसका आंसर जानते होंगे, तो कमेंट बॉक्स में प्लीज जरूर दीजिएगा जवाब। आगे देखिए सिक्स नंबर, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन आपका महमूद गजनी, मोहम्मद गौरी, मोहम्मद बिन कासिम या फिर नादिर शाह। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Mahmud Ghaznavi. आगे बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन, बीजक एक तरीके का ये एक बुक है, ठीक है, तो किसका उपदेश संग्रहित है, इसमें किसके बारे में दिया गया है या किसने इस बुक को लिखा है? अगर ऐसा क्वेश्चन कभी भी पूछा जाए तो उसका आंसर क्या होगा? कबीर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर, आमुक्त माल्याद नामक ग्रंथ के लेखक कौन थे? देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय या फिर कृष्ण देवराय या फिर अच्युत देवराय। इसका सही उत्तर हो जाएगा देवराय द्वितीय, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या आपका, क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, किस मुगल शासक ने हिंदुओं पर से जजिया कर को हटा दिया था? ठीक है, यानी एक तरीके से टैक्स लिया जाता था, उसी को बोला जाता है जजिया कर। तो कौन से शासक ने हटाया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अकबर ने। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर, बुलंद दरवाजा कहाँ पर स्थित है? देखिए ये सभी को पता है, फतेहपुर सिकरी में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका ग्यारह नंबर, बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त किसने शुरू किया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, अठारह सौ पचासी में, या फिर अठारह सौ छियासी में, या फिर अठारह सौ उनचालीस में? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ पचासी ईस्वी में। तेरह नंबर क्वेश्चन आपका, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? क्वेश्चन नंबर तेरह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी भी होगा, ऑप्शन नंबर सी भी होगा। तो ये किस ऑप्शन में है? तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी में है। ठीक है, यानी बी और सी दोनों थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर, असहयोग आंदोलन की शुरुआत किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने, महात्मा गांधी ने, बाल गंगाधर तिलक ने, या फिर गोपाल कृष्ण गोखले ने? इसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी ने। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या आपका कि भारतीय संविधान को, भारतीय संविधान जब बनकर तैयार हो गया तो किस डेट को और किस साल में इसको लागू किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 26 जनवरी 1950 को, या फिर 26 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन को, या फिर 26 जनवरी उन्नीस सौ बावन को। तो क्वेश्चन नंबर 15 का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी 26 जनवरी 1950 को। इसीलिए हम लोग 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आपका 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, तो 2020 का जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है वह आपका सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी कौन सी थी? मोहनजोदड़ो, चहुदड़ो, या फिर हड़प्पा लोथल, या फिर हड़प्पा मोहनजोदड़ो, या फिर लोथल कालीबंगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। आगे देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन आपका, महाभारत में कितने प्रकार के विवाहों का उल्लेख किया गया है? पहला ऑप्शन आपका चार, दूसरा आपका छः, तीसरा आपका आठ, चौथा आपका नौ। इसका सही उत्तर हो जाएगा टोटल आठ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा नंबर, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले भारत में स्वर्ण सिक्के जारी किए? पहला ऑप्शन आपका मौर्यों ने, या फिर दूसरा ऑप्शन आपका हिंदी यूनानों ने, या फिर आपका कुषाणों ने, या फिर आपका गुप्तों ने। तो देखिए अगर ऐसा क्वेश्चन कभी भी आता है एग्जाम में कि सबसे पहले भारत में सोने के सिक्के किसने जारी किए थे, इसका सही उत्तर हो जाएगा हिंद यूनानियों ने। ठीक है, और अगर ऐसा अगर कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि शुद्ध सोने के सिक्के, तो उस सिचुएशन में आपको जवाब देना होगा कुषाणों ने। ठीक है, आंसर आपका यहाँ पर बहुत सारे बुक में ये मिलेगा, लेकिन इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं next question four number, Jain धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? महावीर या फिर ऋषभदेव या फिर पार्श्वनाथ या फिर अजीतनाथ। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऋषभदेव। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और क्वेश्चन नंबर फाइव आपका, सांची मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है?
विदिशा में या फिर रायसेन में या फिर सागर में या फिर भोपाल में। तो देखिए ये आपका मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या आपका, अल बिरूनी ने किताबुल हिंद की रचना किस भाषा में की थी? अरबी में या फिर फारसी में या फिर उर्दू में या फिर संस्कृत में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अरबी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next question seven number, question number seven क्या आपका, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में, आगरा में या फिर अजमेर में या फिर लखनऊ में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी अजमेर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next question eight number, Vijayanagar साम्राज्य द्वारा असैनिक और सैनिक सेवा के लिए दिया जाने वाला भूमिदान क्या कहलाता था? तो एक दान दिया जाता था, ठीक है, तो उसको सैनिक या फिर असैनिक सेवा के लिए दिया जाता था, तो उसको क्या कहा जाता था? इसका उत्तर हो जाएगा आमरस। और ये किसके काल में, यानी किसके साम्राज्य में? विजयनगर साम्राज्य में, ठीक है, ऐसा होता था। आगे देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन आपका, किस मुगल सम्राट ने तंबाकू पर प्रतिबंध यानी बैन लगा दिया था? तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन आपका अकबर ने, बाबर ने या फिर जहांगीर ने या फिर शाहजहां ने। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का उत्तर हो जाएगा जहांगीर में, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, आईना अकबरी कितने भागों में विभक्त है? अच्छा, एक सवाल आपसे करता हूं कि आईना अकबरी की रचना किसने की थी? बहुत ही प्रचलित क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल है, अगर आप लोग इतिहास पढ़ते होंगे जरूर इसका जवाब देंगे। तो आईना अकबरी की रचना किसने की थी, उसके लेखक कौन थे, ये आपको जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। और यहाँ पर देखिए क्या क्वेश्चन आपका, आईना अकबरी कितने भागों में बांटा गया है, इसका सही उत्तर हो जाएगा टोटल पाँच। आगे देखिए next question, British India company की स्थापना कब हुई? सोलह सौ ईस्वी में, सोलह सौ पाँच में, सोलह सौ दस में या फिर सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में। इसका सही उत्तर हो जाएगा सोलह सौ ईस्वी में, ठीक है। आगे क्वेश्चन आपका, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? देखिए यहाँ पर मिसप्रिंट है, थोड़ा सा यहाँ पर ये मिट गया है, लेकिन इस क्वेश्चन को देखते ही मैं समझ गया क्या क्वेश्चन है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? वेलेस्ली या फिर वेटिंग या फिर डलहौजी या फिर कैनिंग। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ओ यहाँ पर हो जाएगा डी, ठीक है, मिसप्रिंट है, यानी कैनिंग हो जाएगा, याद रखिएगा। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन आपका डब्ल्यू सी बनर्जी या फिर गोपाल कृष्ण गोखले या फिर ए ओ ह्यूम या फिर महात्मा गांधी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ए ओ ह्यूम, ठीक है। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली ने भारत को सत्ता सौंपने की घोषणा कब की थी? पच्चीस जून उन्नीस सौ पैंतालीस, सोलह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छियालीस और बीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर चौबीस मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस। तो घोषणा की थी बीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। आगे देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपका, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू या फिर बी आर अंबेडकर या फिर वल्लभ भाई पटेल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये थे आपके दो हज़ार उन्नीस में पूछे गए क्वेश्चन और दो हज़ार बीस में क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। नेक्स्ट सत्र वाले क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। इसके लिए आपको क्या करना होगा, जो भी नए व्यूअर है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।